तो दोस्तों इस video में मैं आप लोगों को cooler का motor jaam होने के सबसे मेन कारण आपको बताने वाला हूं और cooler के motor jaam होने पर उसे घर पर आप कैसे ठीक कर सकते हैं, इसका बहुत ही आसान तरीका आपको इस video में बताने वाला हूं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel mechanical search. तो चलो तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो दोस्तों वैसे तो cooler motor jam होने के कई सारे कारण हो सकता है। तो दोस्तों इस टॉपिक पर मैंने वीडियो पहले से ही बना रखा है, हमारे चैनल पर आपको मिल जाएगा, या आप इसी वीडियो के लास्ट में जो एंड स्क्रीन में वीडियो शो होगा उसे क्लिक करके आप वो वाला वीडियो भी देख सकते हैं, ठीक है। तो चलो तो हम बात करते हैं इस वीडियो का। तो दोस्तों ये जो motor आप देख सकते हैं यह थ्री स्पीड motor है, मगर दोस्तों motor कोई भी हो जाम प्रॉब्लम सेम रहता है। तो इसका जो सॉफ्ट है दोस्तों वह बिल्कुल भी हिल नहीं रहा है, ये एकदम बैठ चुका है। तो दोस्तों हम इसको हिलाने की कोशिश कर रहे हैं या बिल्कुल यहाँ से हिल भी नहीं रहा है, तो ये पूरी तरह से एकदम हार्ड जाम हो चुका है। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो हम ये जो motor है दोस्तों उसे पहले ओपन करेंगे और दोस्तों आपको इस तरह का motor जो जाम होता है उसका मेन कारण आपको बताएंगे, ठीक है। तो हमने यहाँ पर इसका जो नट बोल्ट था उसे निकाले। अब यहाँ पर जो ये वाला कैप है उसे भी निकाल लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर इसका जो सॉफ्ट को खींच रहे हैं हम, इसका जो रोटर को खींच रहे हैं तो यह निकल नहीं रहा है। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, इसको लकड़ी का हथौड़ा ले लेंगे, उसकी मदद से यहाँ पर सॉफ्ट को हल्की सी ठोकर मारेंगे तो शायद निकल सकता है। तो इस तरह से हम पहले ठोक कर देखते तो यहाँ पर आप देख सकते पीछे का ढक्कन हल्का सा खिसक चुका है। तो हम यहाँ पर इसका जो कॉइल है उसे निकाल लिए हैं, आप देख सकते हैं। मगर इसका जो रोटर है दोस्तों वह यहाँ से हिला भी नहीं है। तो आप देख सकते हैं बहुत मुश्किल से इसका जो रोटर है वह निकल पाया। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, तो दोस्तों इसका मेन कारण यही होता है कि इस तरह का motor jaam होता है तो इसमें ऑयल का सूख जाना। दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी ऑयल नहीं है, यहाँ पर ऑयल का दुका अकाल पड़ चुका है। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं इसमें बिल्कुल भी ऑयल नहीं है, पूरी तरह से सूख चुका है। दोस्तों यहाँ पर बुश होता है ना, बुश के अंदर एक रू जैसा लगा होता है जो कि ऑयल से सना हुआ रहता है, मगर इसका जो ऑयल इसमें बिल्कुल एक बूंद भी इसमें ऑयल नहीं है, जिस कारण से यह एकदम पक चुका था और जाम हो चुका था। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है, पहले आपको केरोसिन ऑयल लेना है और यहाँ पर जो सॉफ्ट के आगे पीछे यहाँ पर जो वाशर लगे होते हैं वहाँ पर आपको डालना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो पुराना ऑयल है वह पक चुका है, इसमें कार्बन जैसा जमा हो चुका है, तो हमें पहले उसे निकालना है, ठीक है। यहाँ पर हम हाथों की सहायता से यहाँ पर घिस कर जो पहले का ऑयल है, जो पुराना ऑयल यहाँ पर जमा हुआ है उसे पहले साफ करेंगे। पहले वाशर को निकाल लेते हैं यहाँ पर, उसके बाद अच्छे से यहाँ पर हाथों की सहायता से ही साफ करेंगे इस तरह, ठीक है। अब इसके बाद तो लगे हाथ हम क्या करेंगे, ये जो रोटर है उसके ऊपर भी केरोसिन ऑयल डाल लेते हैं और इसे भी अच्छे से साफ कर लेते हैं। तो इस तरह से साफ करने के बाद आपको किसी साफ कपड़े से कपड़े ले लेना है और इसको साफ करना है। तो हम यहाँ पर जो वाशर यहाँ पर था उसको वाशर को इस तरह से कपड़े की सहायता से रगड़ कर इसमें जो ऑयल लगा था उसे इस तरह से साफ कर लेते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर दोनों तरफ का जो वाशर था उसको इस तरह से साफ कर लिए। अब इसके बाद हम रोटर को भी यहाँ पर साफ कर लेते हैं, यहाँ पर इसका जो सॉफ्ट है उसे भी साफ कर लेते हैं। तो इसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, इसके बाद यहाँ पर हम ऑयल का यूज करेंगे। तो उससे पहले हम यहाँ पर वाशर को लगा लेते हैं, जिस साइड का वाशर जितना लगा हुआ था उसको हम यहाँ पर लगा लेते हैं। तो हम यहाँ पर आगे को लगा लिए। अब पीछे वाला जो वाशर लगा हुआ था उसको भी इस तरह से लगा लेते हैं। अब यहाँ पर हम ऑयल यूज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों हम यहाँ पर इंजन ऑयल यूज कर रहे हैं। और दोस्तों ये जो इंजन ऑयल होता है सबसे बेस्ट होता है cooler के लिए। आप चाहे तो मशीन ऑयल का भी यूज कर सकते हैं या कोई भी मोटा ऑयल यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर अच्छे से इसमें ऑयल डाल लिए हैं दोनों तरफ का जो वाशर था उसमें। अब इसके बाद हमें क्या करना है, इसके बाद इसका जो बूस है दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसमें बूस में दोस्तों आपको लगभग पाँच से दस एम एल इसमें ऑयल डालना है। तो दोस्तों क्योंकि इसमें जो अंदर रुई होता है उसको आपको पूरी तरह से भिगो देना है ताकि इसमें ऑयल काफ़ी दिनों तक रहे, ठीक है। तो इस तरह से आपको अच्छे से ऑयल डाल देना है। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, आपका काम हो चुका है, आपको बस इसका फिटिंग करना है। तो चलिए हम इसका जो स्टेटर है उसे यहाँ पर लगा लेते हैं और इसको फिटिंग करेंगे। तो हमने इसका जो पीछे का कैप था उसको इस तरह से लगा लिया है। अब इसके बाद इसका जो रोटर है दोस्तों उसे भी यहाँ पर लगा लेते हैं बीचों बीच यहाँ पर। तो इस तरह से हमने लगा लिया। अब इसका ऊपर का ढक्कन लगाएंगे और इसका जो चारों नट है उसे लगाकर टाइट कर कर फिट करके सेटिंग करके आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका जो सॉफ्ट एकदम स्मूथ चल रहा है, यानी कि एकदम फ्री हो चुका है। हमने इसमें अच्छे से ऑयलिंग कर दिया है, अब एकदम फ्री हो चुका है। अब हम इसका कनेक्शन करेंगे दोस्तों और आपको यहाँ पर इसका टेस्टिंग करके दिखाएंगे। तो हमने अब कैपेसिटर का कनेक्शन कर दिया है। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें यहाँ पर रख देते हैं ताकि एक जगह स्थायी रहे हमारा motor. अब यहाँ पर सप्लाई वायर जोड़ेंगे तो हम यहाँ पर ब्लू वायर जो कि कॉमन होता है उसमें सप्लाई का एक वायर जोड़ेंगे और स्पीड में से कोई भी एक वायर के साथ जोड़ देते हैं। तो यहाँ पर हम एक छोटा सा टेप लगा दें ताकि आपको पता चले। तो आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा जो motor है वह अच्छे से यहाँ पर वर्क कर रहा है। इसमें जो जाम प्रॉब्लम था दोस्तों वह सॉल्व हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने motor में जो जाम प्रॉब्लम आ जाए इस तरह से, तो आप जो तरीका मैंने आपको बताया उस तरीके से उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप वो वाला वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ पर एंड स्क्रीन में शो हो रहा है, उसे आप क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं, ठीक है।